MarketSathi यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम marubozu candlestick pattern के बारे में सीखेंगे। इसमें हम देखेंगे marubozu candle को कैसे आप ट्रेड कर सकते हो। नेक्स्ट marubozu candle हमें मार्केट ट्रेंड के बारे में क्या बताता है वो देखेंगे। लास्ट में हम देखेंगे marubozu candlestick को कब और कैसे ट्रेड करने पर ज़्यादा यूजफुल होता है। तो चलिए हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं। marubozu candlestick pattern एक सिंगल पैटर्न, इसमें एक ही कैंडल को देख के आपको ट्रेडिंग डिसीजन लेना पड़ता है। marubozu कैंडल्स टू टाइप का होता है, bullish marubozu and bearish marubozu. एक परफेक्ट marubozu candle में कोई अपर एंड लोअर शैडो नहीं रहता है। bullish marubozu में ओपन बराबर लो होता है और क्लोज बराबर हाई होता है। bearish marubozu में ओपन बराबर हाई एंड क्लोज बराबर लो होता है। ये एक परफेक्ट marubozu candle का डेफिनेशन है, लेकिन रियल ट्रेडिंग में बहुत ही माइनर सा अपर और लोअर शैडो होने पर भी उसे marubozu candle ही कहा जाता है। तो एक marubozu candle का पहचान है या तो कोई अपर और लोअर शैडो नहीं होगा या फिर माइनर सा अपर और लोअर शैडो हो भी सकता है। अब सवाल है candlestick pattern को कब और कैसे ट्रेड किया जाए, तो ये डिपेंड करता है आप कौन सा marubozu candle को ट्रेड करने जा रहे हो, बुलिश या बेयरिश। और इस वीडियो में हम ये bullish marubozu candle को कब और कैसे ट्रेड करते हैं देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम bearish marubozu को देखेंगे। bullish marubozu candle हमें बहुत ज़्यादा बाइंग इंटरेस्ट को दिखाता है। इस ट्रेडिंग सेशन के दौरान बायर हर एक प्राइस पॉइंट में शेयर्स को बाय किया। अगर bullish marubozu अप ट्रेंड के दौरान बनता है तो स्ट्रॉन्ग ट्रेंड कंटिन्यूएशन को इंडिकेट करता है। इसमें ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है कि आगे का कुछ सेशन भी अप ट्रेंड की तरफ ही जाएगा। और अगर ये कैंडल डाउन ट्रेंड में बनता है तो ये ट्रेंड रिवर्सल का इंडिकेट करता है। इसमें एक्सपेक्ट किया जाता है कि मार्केट का सेंटीमेंट चेंज हो चुका है, स्टॉक अभी बुलिश है और आने वाला कुछ सेशन भी बुलिश ही रहेगा। bullish marubozu में बाय करना है marubozu candle का क्लोज प्राइस के आसपास और स्टॉप लॉस लगाना है इस कैंडल का लो पॉइंट पर। इसमें एग्जिट पॉइंट बनता है नेक्स्ट कोई रेसिस्टेंट एरिया पे जहां पर रिवर्सल का संकेत दिखाई दे रहा है। और कुछ चीजें आपको ध्यान में रखना है फॉल्स सिग्नल से बचने के लिए और सही स्टॉप लॉस लगाने के लिए। फर्स्ट, जिस bullish marubozu candle पर आप बाय कर रहे हो उसका लेंथ 2% से ऊपर होना चाहिए और 8% से नीचे होना चाहिए। और मैं ये परसेंटेज बोल रहा हूँ डेली कैंडल के लिए, अलग-अलग टाइम फ्रेम में अलग-अलग परसेंटेज के हिसाब से देखना पड़ेगा। 2% से कम होगा तो बहुत ही छोटा कैंडल बनेगा, जिसका मतलब ट्रेडिंग एक्टिविटी उसमें ज़्यादा नहीं था और वो फॉल्स सिग्नल देने का चांस ज़्यादा रहता है। 8% से ऊपर होगा तो एक्सट्रीम ट्रेडिंग एक्टिविटी को दिखाता है और उसमें कैंडल भी बहुत लंबा बनेगा, तो आपका स्टॉप लॉस बहुत डीप चला जाएगा, जो risk reward and money management rules को उल्लंघन कर देगा। नेक्स्ट, आप जब भी इस तरह का ट्रेड ले रही हो तो एक कंफर्मेशन के साथ लेना, जैसे कोई indicator, price action, volume. First उस दिन का वॉल्यूम नॉर्मल से ज़्यादा होना चाहिए। अगर आप price action को देख रही हो तो ये देखना कि ये कोई सपोर्ट एरिया के पास बन रहा है या फिर कोई पर्टिकुलर पैटर्न बना के ये बन रहा है कि नहीं, तो ये ज़्यादा एक्यूरेट हो जाता है। और आप अगर कोई इंडिकेटर का हेल्प ले रहे हो तो उसका कंफर्मेशन के साथ इसको ट्रेड करना। जैसे बुलिश marubozu कैंडल बना और साथ ही साथ एमएससीडी इंडिकेटर में एमएससीडी लाइन सिग्नल लाइन को क्रॉस करके ऊपर क्लोज कर दिया। अगर ऐसा आप ट्रेड करते हो तो आपका ट्रेड सही जाने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप इस वीडियो में marubozu candle क्या है जान गए हो और बुलिश marubozu candle को कैसे इफेक्टिवली ट्रेड किया जाए वो भी सीख चुके हो। अब आपका बारी है ये पैटर्न ढूंढना और प्रैक्टिस करना। एक बार कॉन्फिडेंट आ जाने पर आप रियल ट्रेड भी कर पाएंगे और उसमें प्रॉफिट भी कर पाएंगे। इसका नेक्स्ट वीडियो में bearish marubozu candle को कब और कैसे ट्रेड करना पड़ता है वो वीडियो देखना मत भूलना। अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी सीखने को मिला तो कमेंट में जरूर बताएगा। आपका कमेंट से हमें प्रेरणा देगा आगे वीडियो बनाने में। इस वीडियो में इतना ही, मिलते नेक्स्ट वीडियो में।